फिर से एक बार आपको रिवाइज करा देता हूं। मैंने आपको सिखाया था कि सबसे स्टार्टिंग में हम लिखते हैं Operating activity में profit before tax. Profit before tax से हम शुरुआत करते हैं, फिर हमें उसमें कुछ चीजें ऐड करनी होती हैं। क्या चीज हम उसमें ऐड करते हैं? D I L and written off. दिल में रिटन ऑफ, ऐसे करके मैंने आपको याद कराया था। डी मतलब depreciation से था, आई मतलब इंटरेस्ट पेड से था, एल मतलब जो लॉस हुआ है आपको सेल्स करने से, चाहे फिक्स एसेट्स के या इन्वेस्टमेंट के, रिटन ऑफ चाहे आपने गुडविल का किया हो या कोई इंटेंजिबल एसेट्स का किया हो। उसके बाद में मैंने कहा था कुछ चीजें यहां से आपको लेस करनी है। लेस में आपको बताया था कि आपको लेस करना है ड्रेप। डी मतलब dividend रिसीव से था, आर मतलब रेंट रिसीव से था, आई मतलब इंटरेस्ट रिसीव से था और पी का मतलब profit on sales of investment से था। मैंने कहा था कि इतना प्लस माइनस करने के बाद आपके सामने जो निकल के आएगा उसको हम बोलेंगे adjustment of profit after adjusting non operating and non cash transaction. Hello दोस्तों, मैं शोभित कुमार चौधरी आपको फिर से वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Accounts haveli पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और आपकी स्टडीज़ भी बहुत अच्छी चल रही होंगी। लास्ट क्लास में हमने आपको Operating activity का लगभग लगभग 60% जो पोर्शन है वो कंप्लीट कर दिया था और आपको सिखा दिया था कि किस तरीके से हमें Operating acti-, Operating activity बनानी होती है। अब उसके आगे का जो पोर्शन है उसके बारे में मैं आपसे आज बात करने वाला हूँ। फिर इन्फॉर्मेशन, अगर आपने लास्ट दो वीडियो Cash Flow की नहीं देखी हैं तो पहले आप उन दो वीडियो को जरूर देख लें, इसके बाद इस वीडियो को देखें, क्योंकि ये एक क्रम से है, एक सीरियल है। आप उस सीरियल को फॉलो करते हुए आएंगे तो ये वीडियो आपको और अच्छे से समझ में आएगी। तो जहां तक मैंने आपको कल करा दिया था उससे आगे मैं आपकी शुरुआत करता हूं। तो मैंने आपको सिखा दिया था कि किस तरीके से हम निकालेंगे एडजस्टमेंट या अपना profit. हमने आपको बता दिया था बच्चों कि हमने निकाल लिया है profit after adjustment of non operating, non operating and non cash transaction. Non operating and non cash transaction में हम profit किस तरीके से निकालते हैं वो आपको मैंने बता दिया था। इसके बाद हमें क्या करते हैं, इसके बाद हमें करना होता है Adjustment of working capital. इसके बाद हम वर्किंग कैपिटल का एडजस्टमेंट करते हैं। वर्किंग कैपिटल में क्या आता है, हमारी जो करंट एसेट्स हैं और जो करंट लाइबिलिटी हैं, हम करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी का एडजस्टमेंट करते हैं। यहां थोड़ा सावधानी की बात है कि मैक्सिमम करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी यहां आ जाती हैं, लेकिन कुछ करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी ऐसी हैं जिनका एडजस्टमेंट हम वर्किंग कैपिटल में नहीं करेंगे, क्योंकि वो यहाँ नहीं आएंगी तो कहीं आप जल्दी जल्दी में उनको भी ना एडजस्ट कर दो, तो उनको हमें समझ के चलना है, उसका हमें स्पेशल ध्यान रखना है। मैं बता दूंगा बाद में कि वो कौन-कौन सी ट्रांजैक्शन है। अभी बहरहाल आगे करते हैं। तो इसमें हमें क्या करना है, इसमें बच्चों हमें देखना होता है कि क्या हमारी करंट एसेट्स इंक्रीज हुई हैं या डिक्रीज हुई हैं। अगर हमारी करंट एसेट्स इंक्रीज हुई हैं तो बेटा करंट एसेट्स इंक्रीज होने का मतलब हम लगाते हैं आउटफ्लो से और हम इसको माइनस करेंगे। इसके अलावा अगर हमारी डिक्रीज इन करंट एसेट्स हुई हैं तो इसको हम ट्रीट करते हैं इनफ्लो की तरह, इसको हम ऐड करेंगे। उसके बाद बच्चों हमारा होता है इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटी। अगर हमारी करंट लाइबिलिटी इंक्रीज हुई है तो बेटा हम क्या करेंगे, करंट लाइबिलिटी को ऐड कर देंगे। और अगर डिक्रीज हुई है हमारी करंट लाइबिलिटी तो करंट लाइबिलिटी डिक्रीज होने का मतलब आउटफ्लो के जैसा होता है, तो इसको हम माइनस कर देंगे। याद करने की ट्रिक हमने बना रखी है, यहाँ पर minus plus plus minus, minus plus plus minus, इसका मतलब करंट एसेट्स का अगर इंक्रीज है तो माइनस होगा, करंट एसेट्स का डिक्रीज है तो प्लस होगा। इसी तरीके से करंट लाइबिलिटी का इंक्रीज है तो प्लस होगा और करंट लाइबिलिटी का डिक्रीज है तो माइनस होगा। आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं। सबसे ऊपर लिख लिया करेंगे माइनस प्लस प्लस माइनस, ये दोनों करंट एसेट्स के हैं और ये दोनों करंट लाइबिलिटी के हैं। नीचे आई डी आई डी मतलब करंट एसेट्स अगर इंक्रीज होगी तो माइनस की जाएगी, करंट एसेट्स अगर डिक्रीज होगी तो प्लस की जाएगी, करंट लाइबिलिटी अगर इंक्रीज होगी तो प्लस की जाएगी और करंट लाइबिलिटी अगर डिक्रीज होगी तो माइनस की जाएगी। सर इसको हम इनफ्लो आउटफ्लो की तरह मानकर प्लस माइनस कर रहे हैं या उसका कोई और लॉजिक है? बेटा याद करने के लिए आपको बता दिया है बस कि आप इसको इनफ्लो आउटफ्लो की तरह ट्रीट करके यहाँ प्लस माइनस कर रहे हैं, वरना रियल लॉजिक कुछ और है। उसके लिए हम आपको आप उसका लॉजिक बेटा कुछ और है। अगर आप चाहते हो कि फुल्ली कॉन्सेप्चुअल वे भी आपको बताया जाए, याद करने के साथ साथ आपको पूरी वीडियो भी चाहिए जिसमें हम आपको ये भी बताएं कि ये प्लस माइनस का पूरा का पूरा लॉजिक क्या है, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। पिछली वीडियो में हमें रिस्पॉन्स ठीक मिला, पिछली वीडियो के मुकाबले ओवरऑल ठीक, उससे पीछे की जो वीडियो थी उसके मुकाबले रिस्पॉन्स थोड़ा बहुत ठीक मिला, 1.2 के तक वीडियो ने रीचिंग की है। ठीक है, हम अभी जल्दी जल्दी में यूट्यूब पे ही हैं, कोई ज़्यादा लंबा समय हमें नहीं हुआ है एक्टिवली इसको यूज़ करते हुए, तो लेकिन जो मुझे कमी लगी वो था लाइक और कमेंट। लाइक बहुत कम थे और कमेंट तो ना के बराबर ही थे। तो लाइक और कमेंट करके ये बात जरूर बताएं अगर आप चाहते हैं कि पूरा कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क यानी कि डीप एनालिसिस भी बताया जाए कि ऐसा क्यों हो रहा है। अभी जो मैं बना रहा हूं वो आपको लर्निंग व्यू के हिसाब से बना रहा हूं, लेकिन अगर आपको ये चाहिए कि हमें जानना है इसके पीछे का लॉजिक क्या है, कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क क्या है, तो कमेंट करके बताएं, वो भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो यहाँ पर हमें प्लस माइनस करना है। प्लस माइनस करने के बाद जो निकलता है बच्चों उसको हम बोलते हैं profit after adjustment of working capital, कि वर्किंग कैपिटल का भी एडजस्टमेंट करने के बाद जो profit मिला है। देखो मैंने लिखा है after adjustment of working capital, आप ऐसे भी कह सकते हो profit after adjustment of working capital and non operating non cash transaction, क्योंकि उनको भी तो आप एडजस्ट कर चुके हैं। फिर हम क्या करेंगे, यहां से माइनस कर देंगे बच्चों tax पेड। Tax पेड यहां से हम माइनस करेंगे। जैसे ही आप tax पेड यहां से माइनस करोगे तो आपका निकल के आएगा कैश फ्रॉम operating activity. क्या निकलेगा बच्चों, यहां से हमारा जो कैलकुलेट होगा cash from operating activity. Cash from operating activity, be careful, अगर आंसर प्लस में आएगा तो हम उसको कैश फ्रॉम operating activity बोलेंगे, और अगर आंसर माइनस में आएगा तो फिर हम उसको बोलेंगे बच्चों cash used in operating activity. ये आपको याद रखना है। प्लस में आएगा तो फ्रॉम बोलते हैं, माइनस में आता है तो यूज्ड बोलते हैं। तो ये अब कुल मिला के हमारा खत्म हो जाता है operating activity कि क्या हमें operating activity में करना होता है। बस सबसे पहला जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो अभी भी कवर नहीं हुआ है कि profit बिफोर tax की कैलकुलेशन हम कैसे करेंगे। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आपको profit बिफोर tax कैसे कैलकुलेट करना है। आगे बात करता हूं कि कैसे हमें profit बिफोर tax कैलकुलेट करना है। जो हमने सबसे स्टार्टिंग में अपना operating activity का एक स्टार्टिंग पॉइंट लिया था, that is profit before tax. तो कैसे कैलकुलेट करेंगे हम profit बिफोर tax? तो बच्चों लिख लेते हैं इसी बात को कि calculation of PBT, profit before tax हमें कैसे निकालना है। ये भी important हो जाता है पेपर में, एक नंबर का यहाँ से बीच में से कोई क्वेश्चन पुट कर सकता है, तो बड़ा important है, उसी हिसाब से समझे। तो हम क्या करते हैं बच्चों, क्वेश्चन में हमें हो सकता है क्या दे रखा हो, closing balance of profit and loss. Profit and loss का हमें क्लोजिंग बैलेंस दे रखा होगा, तो उस क्लोजिंग बैलेंस में से हम माइनस करेंगे अपना जो ओपनिंग बैलेंस होगा profit एंड लॉस का। Means closing balance of profit and loss में से हम opening balance of profit and loss को माइनस करके चलेंगे। ये इसको माइनस करने के बाद हमारा क्या निकलता है, अगर हम इसका नाम देना चाहें तो इसको हम बोल सकते हैं net profit after tax. Net profit after tax and all appropriations, कि सब tax के बाद और एप्रोप्रिएशंस के बाद जो हमारा profit है वो ये निकल के आया है। यानी कि क्लोजिंग में से ओपनिंग को घटाने के बाद जो नेट profit है वो after tax and after appropriation of profit है। तो अब हमें क्या करना है, क्योंकि हमें चाहिए profit before tax, तो अभी हमें इसमें से और क्या-क्या एडजस्टमेंट करनी होती हैं उनको बहुत ढंग से समझने की ज़रूरत है। तो इसमें हम बच्चों पहले ऐड करते हैं ट्रांसफर टू रिजर्व। जितना भी हमने रिजर्व में पैसा ट्रांसफर किया है उसको हम वापस से ऐड कर देंगे, क्योंकि रिजर्व में पैसा ट्रांसफर करने से पैसा कहीं भी नहीं गया है, हमारे पास ही है, वो एक एप्रोप्रिएशन है। तो Cash flow का मतलब पैसा आया है या गया है वो देखना है। तो एप्रोप्रिएशन में हम क्या करते हैं, profit का हिस्सा निकाल के रख लेते हैं किसी इमरजेंसी यूज के लिए या किसी स्पेसिफिक यूज के लिए। तो वो जो पैसा बाहर निकाल के रखा है लेकिन गया कहीं नहीं है, क्योंकि हमें यहाँ पर Cash flow के हिसाब से चाहिए profit before tax, तो हम एप्रोप्रिएशन वाली चीज़ें जो हमने ऑलरेडी यहाँ एडजस्ट कर रखी हैं वापस से उनको जोड़ रहे हैं। तो ट्रांसफर टू रिजर्व को हम ऐड कर देंगे क्योंकि रिजर्व से पैसा कहीं भी नहीं जाता है, ये एक एप्रोप्रिएशन का पार्ट है। इसी तरीके से बच्चों हम इसमें ऐड कर देंगे प्रोविजन फॉर tax. इसी तरीके से हम यहाँ पर ऐड कर देंगे प्रोविजन फॉर tax, और प्रोविजन फॉर tax भी यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। प्रोविजन फॉर tax को आप ऐसे भी लिख सकते हैं current year provision for tax, या जो करंट ईयर का प्रोविजन फॉर tax है उसको हम ऐड कर देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? जनरली आप एक बात समझ के रखें कि प्रोविजन से भी पैसा कहीं नहीं गया है। हम प्रोविजन बना के रखते हैं tax के लिए भी कि भाई हमें आज हम पूरे साल काम कर रहे हैं, हमारी अर्निंग हो रही है, उसके बाद साल खत्म हो जाएगा तो गवर्नमेंट हमसे tax मांगने आएगी। तो जो हम पैसा कमाते जा रहे हैं उसमें से हम थोड़ा-थोड़ा गवर्नमेंट के लिए tax के नाम पे ड्यूरिंग द ईयर निकाल के रख लेते हैं, उसी को बोलते हैं प्रोविजन। यानी कि हमने tax के लिए भी पैसा निकाल के रखा हुआ, लेकिन अभी तक क्योंकि उसकी पेमेंट नहीं हुई है, अगले साल उसकी पेमेंट हो जाएगी। पूरे साल तो मैं काम ही करूंगा, तो 31 मार्च जब मेरा खत्म होगा उसके बाद गवर्नमेंट को मुझे पैसे देने होते हैं, एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड होता है, उसकी मैं बात नहीं कर रहा। तो Cash flow बनाते टाइम तक गवर्नमेंट को हमने tax की पेमेंट नहीं करी होगी, करंट ईयर में जो प्रोविजन बनाया है वो अगले साल में पेमेंट करने के लिए बनाया है, ऐसे समझ सकते हो। तो इसलिए हमने इसको उठाकर ऐड कर दिया। तो सर क्या इस ईयर में कोई tax की पेमेंट नहीं होगी? बेटा जो पिछले साल हमने प्रोविजन बनाया होगा उसकी पेमेंट इस साल होगी, इस साल जो प्रोविजन बनाकर पैसा इकट्ठा कर रहे हैं उसकी पेमेंट अगले साल होगी, और ये साइकिल चलता रहता है। इसलिए आपने देखा होगा कि tax पेड मैंने और Adjustment of working capital के बाद मैंने tax पेड ही माइनस किया था, तभी जाके हमारा निकला था Operating activity का कैश यूज्ड या कैश फ्रॉम। यानी कि प्रोविजन को ऐड करना है और tax पेड को वहां से जाकर मेन स्टेटमेंट जो है वहां से माइनस करना है और यहां प्रोविजन को ऐड करना है। ये हम एक वर्किंग नोट बना रहे हैं। सर इसको हम Cash Flow में रखेंगे या वर्किंग नोट में? मैं तो वर्किंग नोट में रखता हूं क्योंकि मैं profit before tax से शुरुआत करता हूं। तो profit before tax अगर क्वेश्चन में नहीं दे रखा तो ऐसे करके हम निकाल लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है बच्चों, उसके बाद हमें क्या करना है, हमें प्लस कर देना है, बी केयरफुल, dividend. उसके बाद हमें dividend पेड को लेस करना है या हमें interim dividend अगर दे रखा है तो interim dividend को हमें लेस करना है। बी केयरफुल, dividend paid को लेस करना है और क्या कहते हैं interim dividend को लेस करना है। अब यहां पर भी ये important बात है, पर dividend के बारे में भी एक important एडजस्टमेंट है जो आपको समझ के चलनी है। बेटा अगर आपको डायरेक्टली dividend पेड ना दे रखा हो तो फिर आपको क्या ढूंढना है, dividend पेड की जगह वो ऐसे भी बोल सकता है, be careful, proposed dividend of previous year. वो ऐसे भी बोल सकता है कि propose dividend of previous year. तो जो प्रीवियस ईयर का dividend प्रपोज्ड है वो इस साल ही पेड किया जाता है, तो उस हिसाब से ये dividend पेड ही हुआ। तो ये दोनों नाम इसी के हैं, ये इसका बहरूपिया है। ऐसे ना देके ऐसे दे देगा। कुछ चेंजेस आए हैं, कुछ चेंजेस आए हैं जिसके हिसाब से यहाँ मैं ये लिख रहा हूँ, तो बहुत ढंग से पढ़ने की ज़रूरत है। यहाँ पे एक important एडजस्टमेंट बता देता हूँ। अगर दे रखा हो propose dividend of current year तो वो कहीं भी नहीं लेना है। अगर दे रखा हो proposed dividend of current year तो वो कहीं भी नहीं लेना है। करंट ईयर का dividend पेड लेना है या propose dividend of previous year, क्योंकि वो प्रीवियस ईयर प्रपोज हुआ है, इस साल पेड ही हुआ होगा तो वो लेना है। हमें क्या नहीं लेना है, मोस्ट मोस्ट important, हमें क्या नहीं लेना है, Proposed dividend जो करंट ईयर का है वो नहीं लेना है, क्योंकि dividend को प्रपोज करने के बाद उसको अप्रूव कराना पड़ता है शेयर होल्डर से, तो वो इस साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट नहीं बन पाएगा। और ये बात भी याद रखनी है, propose dividend of current year balance sheet में कहीं नहीं लिखा जाता है, फुट नोट्स में, नोट्स टू अकाउंट में लिखा जाएगा। अगर आपसे पूछ ले propose dividend of current year, तो आपको यही लिखना है कि Proposed Dividend जो करंट ईयर का है वो बैलेंस शीट में कहीं नहीं आता है, क्योंकि ये subject to the approval of share holder है। अभी अभी शेयर होल्डर की अप्रूवल लेनी है, तो ये बैलेंस शीट में नहीं आएगा, फुट नोट्स में आएगा। करंट ईयर का Proposed Dividend करंट ईयर की बैलेंस शीट में कहीं भी नहीं आता है, फुट नोट्स में रह जाता है। ये कुछ चेंजेस अभी कुछ साल पहले हुए थे, तो आपको ये समझ के चलने हैं। तो यहां से यहां ये सब कुछ प्लस माइनस करने के बाद जो बच्चों आपके सामने आ जाएगा वो क्या होगा, profit before tax होगा। तो ये होता है आपका profit before tax की कैलकुलेशन, जिसमें आप क्लोजिंग में से ओपनिंग बैलेंस को माइनस कर देते हैं तो net profit after tax and appropriation आ जाता है। फिर उसमें ये आपको तीन चीजें ऐड करते हैं तो आपका profit before tax आ जाता है। इन सबको प्लस माइनस करने के बाद हमें profit before tax मिल जाएगा। बी केयरफुल, अगर आपको क्वेश्चन में net profit after tax and appropriation दे रखा है तो फिर इस ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस का कोई यूज नहीं रह जाता है, आप यहीं से ही शुरुआत कर देंगे। अगर ये नहीं दे रखा है तो आप यहां से प्लस माइनस करने के बाद में ये निकालेंगे और फिर इन सब चीजों को प्लस करेंगे। बी केयरफुल, यहां में रिजर्व में आपको ध्यान रखना है, आपको रिजर्व के चेंज में एक्सेप्ट प्रीमियम, प्रीमियम का चेंज कवर नहीं करना है। जो प्रीमियम भी एक रिजर्व ही होता है, लेकिन प्रीमियम में होने वाला चेंज आप ट्रांसफर टू रिजर्व की कैटेगरी में नहीं रखते हैं, क्योंकि प्रीमियम शेयर होल्डर से रिलेटेड पार्ट होता है और वो Financing Activity का पार्ट बनेगा। तो जो Financing Activity है मैं आपको कराऊंगा, वहां आपकी ये बात समझ में आ जाएगी। बहरहाल आपको रिजर्व और सरप्लस में एक्सेप्ट प्रीमियम, प्रीमियम नहीं लेना है। और दूसरा अपना थोड़ा सा लॉजिकल दिमाग भी लगाया करो, सर रिजर्व एंड सरप्लस के अंडर प्रीमियम भी आता है और सरप्लस या पी एंड एल का बैलेंस भी आता है। तो बेटा बैलेंस हम ऑलरेडी ऊपर ले चुके हैं, तो जो चीज आपने ले ली वो फिर ट्रांसफर टू रिजर्व में नहीं लेंगे, प्रीमियम कहीं और लिया जाएगा इसलिए उसको यहाँ नहीं लेंगे। यानी कि रिजर्व में मोटे मोटे तौर पर दो बातें हम इग्नोर कर देंगे, ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस और प्रीमियम, क्योंकि ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस पहले यूज कर चुके हैं और प्रीमियम हम Financing Activity में यूज कर लेंगे। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखो ये मैंने बच्चों स्टेटमेंट की फॉर्म में बनाया है, आप इसको चाहो तो अकाउंट की फॉर्म में भी बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से इसको करने की जरूरत है, समझने की जरूरत है। कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि यहां से आपकी कितनी प्रॉब्लम सोल्व हुई, कितने डाउट आपके सोल्व हुए, और अगर कोई ऐसा पार्ट है, कोई ऐसी स्पेसिफिक आपकी प्रॉब्लम है जिसका आप सॉल्यूशन चाहते हैं, जिस पे आप वीडियो चाहते हैं कि सर इस टॉपिक पे Cash Flow के पे आप स्पेशल वीडियो बना दीजिए या कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क पे आप अलग से वीडियो बना दीजिए इन जुगाड़ के अलावा, तो भी मैं आपको वो वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन उसके लिए लाइक जरूर किया करें, कमेंट जरूर किया करें, ताकि हम आगे नई नई ट्रिक के साथ आपके लिए वीडियो लाते रहें। जब तक के लिए पढ़ते रहें और बढ़ते रहें।